अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care.
तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vansaar Ayuprash के बारे में। अब इस आयुप्रास के क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो देखिए ये जो प्रोडक्ट है ना Baidyanath कंपनी का ही है। अगर आप चाहें तो इसको Baidyanath Vansaar Ayuprash भी बोल सकते हो। अब अगर हम इसके प्राइस के बारे में बात करें तो साढ़े तीन सौ रुपये में ये आपको पाँच सौ ग्राम जो है मिलता है या पाँच सौ ग्राम paste मिलता है, ऐसा हम बोल सकते हैं। अब प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। अब इसको खरीदना कहाँ से है, तो देखिए इसको आप कोई भी जो है लोकल जैसे आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहाँ से ट्राई कर सकते हो, या फिर आप इसको ऑनलाइन खरीद सकते हो। और ऑनलाइन ख़रीदोगे तो आपको जो है डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो ऑनलाइन ख़रीदना है तो मैं नीचे लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो उधर से क्लिक करके आप इसको घर बैठे बैठे मंगा सकते हो। और ये जो आयुप्रास है एक वेजिटेरियन है और कोई भी हार्मफुल केमिकल इसमें यूज़ नहीं होता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है, मतलब सभी लोग इसको ले सकते हैं। अब हम बात करें इंग्रेडिएंट के बारे में या फिर इसमें क्या-क्या है, तो देखिए इसमें है मुस्ता, अग्निमंथा, गंभारी, बिलवा, गोकसुरा, सलबरनी, पिपली, गुडूची, हरितकी, वसा। तो इस प्रकार से इंग्रेडिएंट होते हैं जो कि काफ़ी पावरफुल और अच्छे इंग्रेडिएंट हैं, जिससे ये जो है आयुप्रास बनाया गया है। अब देखिए अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे या फिर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप चैनल की हेल्प भी कर सकते हो ऊपर बारकोड द्वारा। अब हम बात करें इसके फ़ायदे के बारे में या फिर किन किन कंडीशन में हम इसको ले सकते हैं, तो देखिए मेनली ये जो है आपके इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने में काफ़ी मदद करता है ये आयुप्रास। अब देखिए जैसे कि आपका अगर इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर रहेगा तो आपको जल्दी जल्दी सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जी ये सब जो है होती रहती हैं। तो आपने देखा होगा ये सब होती हैं तो कहीं ना कहीं आपका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर है। इसके अलावा ये जो है आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाता है, वायरल इन्फेक्शन से भी बचाता है, आपकी स्किन के हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है ये आयुप्रास, आपकी स्किन को हेल्दी रखता है। इसके अलावा जो आपका जो ब्लड शुगर लेवल है तो उसको भी मेंटेन करने में मदद करता है ये। इसके अलावा देखिए एंटीऑक्सीडेंट इसकी प्रॉपर्टीज़ होती है और फ्री रेडिकल डैमेज से मतलब ही बचाता है। इसके अलावा अगर आपको वीकनेस जैसा लगता है, एनर्जी की कमी लगती है, थके थके आप रहते हैं, स्टेमिना की कमी लगती है, तो उसमें भी फ़ायदा करता है, आपकी परफॉर्मेंस को ये बढ़ाने में मदद करता है ये Vansaar Ayuprash. इसके अलावा ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करने में या मेंटेन करने में मदद करता है और इसके अलावा आपके मेटाबॉलिज्म को जो है ये बूस्ट करने में मदद करता है। तो देखिए इधर जिनकी एज ज़्यादा हो गई है, ख़ास तौर से ओल्ड एज, ओल्ड एज में बिल्कुल इस आयुप्रास को आप लेकर देख सकते हो।
एक प्रकार से मैं बोल सकता हूँ कि ये टॉनिक है, टॉनिक का काम करता है, आपको फिट रखने में, आपको हेल्दी रखने में काफ़ी मदद करता है आयुप्रास। तो ये इसके मेन फ़ायदे थे। अब हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में, कैसे आपको लेना होता है। तो देखिए, एक से दो चम्मच आपको एक दिन में दो बार तक लेना है, जैसे कि दो सुबह दो शाम को। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो एक सुबह एक शाम को ऐसा भी आप कर सकते हो। और इसको आप दूध के साथ लें, दूध के साथ बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। और इसको कुछ भी खाने के पहले, खाने के बाद कभी भी ले सकते हो, लेकिन आधे घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। अब इधर देखिए, मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं और बच्चे भी ले सकते हैं। बड़े बच्चे जो हैं वो बिल्कुल ले सकते हैं एक चम्मच, और प्रेगनेंसी में भी लेडीज़ ले सकती हैं, लेकिन एक बार डॉक्टर से सलाह कर लें प्रेगनेंसी में तो और अच्छा रहेगा। अब इसको कब तक लेना होता है तो, तो डिपेंड करेगा आप क्यों लेना चाहते हो, क्या प्रॉब्लम है। तो मैं इधर बोलना चाहूँगा कि तीन से छः महीना आप ज़रूर लीजिए। तीन से छः महीने में आपको अच्छा खासा रिजल्ट मिलेगा और आप चाहें तो इसको लंबे समय तक भी ले सकते हैं। अब साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो देखिए, इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, तो इधर घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन फिर भी देखिए, अगर आपको डायबिटीज़ है, शुगर के मरीज है, मतलब बहुत ज़्यादा शुगर रहती है, तो उस कंडीशन में एक बार डॉक्टर से सलाह कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है, जैसे कि एलोपैथिक में, होम्योपैथिक में, आयुर्वेदिक में, तो उसके साथ इसको ले सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल ले सकते हो। कोई भी मेडिसिन आपको बंद करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी मेडिसिन हो। अब इसके अलावा रिजल्ट के बारे में बात करें, कब तक फ़ायदा देखने को मिलेगा अगर आप ये लेना चालू करते हो तो, तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो आप एक महीना ज़रूर लेकर देखिए इसको कंटिन्यूसली। एक महीने के बाद आप देखिएगा कि आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा या रिजल्ट ज़रूर इसका Vansaar Ayuprash का मिलेगा। और रिजल्ट हर किसी पर अलग-अलग आता है, सभी को एक जैसा फ़ायदा नहीं मिलता है। लेकिन इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा जो कि आपको फॉलो करना है अगर आप ये लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, जंक फूड, ऑयली, मीठा, मैदे से बनी चीज़ें, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करना है। ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। गुटखा, पान, तम, पान मसाला, तम्बाकू, ये सब बेकार, ये सब बंद कर दें। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, फ्रूट्स लें, फ्रूट्स का जूस पी सकते हैं, ज़्यादा स्ट्रेस ना लें, वजन ज़्यादा है तो उसको कम करिए, कंट्रोल करिए, एक्सरसाइज करिए। एक्सरसाइज के अलावा आप योगा, वॉकिंग, ये सब कर सकते हैं। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस Vansaar Ayuprash को लीजिए तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है और अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 care.